हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल Miss Prachi Vlogs में। और आज मैं आई हूँ khaira dhaba, पंजाबी ढाबा है जो कि पड़ता है हरिद्वार रोड पे। जब आप भानियावाला से होकर जाते हैं लेफ़्ट साइड में आपने देखा होगा टर्न होती है हरिद्वार रोड, वहाँ पर है ये ढाबा, एकदम मेन हाईवे पे, बहुत ही फेमस है। मैं तो काफ़ी बार चली गई, मैंने यहाँ पर डिनर भी किया है काफ़ी टाइम। और आज हम जो आए थे घर पे डिनर करने के बाद आए थे। क्या हुआ कि जीजाजी का मन किया कि चलो यार चाय पी कर आते हैं कि कहीं बाहर, तो वहाँ पर भी चाय सुट्टा बार है जॉली ग्रांट में, लेकिन हम यहाँ आ गए। उन्होंने बोला मुझे खैरा की चाय बहुत पसंद, तो हमने बोला चलो खैरा में ही चल लेते हैं। खैरा की चाय मुझे भी बहुत पसंद है वैसे। और तो यहाँ पर लेकिन जब हमने कुल्हड़ वाली चाय का सोचा था मैंने, लेकिन उन्होंने ग्लास पे ही दे दी, मतलब वो कांच के ग्लास की नहीं आती, लेकिन मुझे ना ये जो होटल की कांच के ग्लास वाली चाय होती है बहुत ही मस्त लगती है। चाहे घर में कोई कितनी भी शिद्दत से बना ले उस चाय को, लेकिन बाहर जो चाय होती है वो पीने का अलग ही आनंद होता है। तो हम सब गए बाहर, तो यहाँ पर मेरी बहन ने बोला मेरी रील बना, आपको पता ही है इंस्टा पे कितना ट्रेंड चल रहा है आजकल रील्स का, तो मैंने भी बोला मेरी भी बना ले। उसके बाद हमने कई सारी फ़ोटो ली, सेल्फी ली और बस बहुत एंजॉय करा। वैसे भी आपको पता ही है फैमिली के साथ आने में कितना मज़ा आता है। तो रात की पता है साढ़े ग्यारह बज रही थी, होटल एकदम बंद होने वाला था ये रेस्टोरेंट। तो वहाँ पर जो अंदर लोग थे वो <laughs> अंदर ही बंद कर दिया उन्होंने, बाहर से पूरा क्या कर दिया था, क्लोज़ कर दिया था। लेकिन जो अंदर के लोग थे उनको अलाउ था कि वो कुछ भी मंगा सकते हैं डिनर से रिलेटेड या कुछ भी, ठीक है। तो उसके बाद हम बाहर जा सकते थे, मतलब यहाँ की जो शायद बंद होता होगा तो ऐसे ही हो जाता होगा, ग्यारह साढ़े ग्यारह बज रहा था उस टाइम पे। तो ये जो आपको पीछे दिख रही होगी ये मेरी मतलब दीदी की बेटी सीनू है, आप लोग इसे अच्छे से जानते होंगे, बहुत ही क्यूटी पाई है एकदम। मैं इसके साथ मस्ती करती रहती हूँ। और ये भी आपको तो पता है मौसी और जो भांजी होती है उसमें कितना प्यार होता है आपस में। और इसकी जो ये वाली टोपी है ना, इसके लिए सब बोलते हैं बहुत ही प्यारी है। और पता ही ये किसकी मैंने पसंद की थी ये एक बार, तो एकदम से मेरे हाथ पे आई थी और इस पर ना ये कुछ ज़्यादा ही सूट करती है, बहुत प्यारी। और इसके बाद आप देखो गाइस कितनी मेहनत लगती है ना एक व्लॉग शूट करने में। और मेरे समझ में नहीं आ रहा था मैं एक हाथ से फ़ोन तो पकड़ूँ या चाय तो पीऊँ या पकौड़ी तो खाऊँ। तो मैंने क्या किया, ये जो फ़ोन है ना उसे एक जगह पे सेट कर दिया। क्या कर सकते हैं, सस्ते यूट्यूबर व्लॉग है, व्लॉगर हैं। अगर मेरे पास कुछ होता वो सेल्फी स्टिक तो मैं शायद अच्छे से शूट कर पाती, लेकिन कोई बात नहीं, धीरे धीरे ही सब कुछ होता है। अभी स्टार्टिंग है तो मैं इतना एफर्ट्स लगा रही हूँ, आगे अब अब धीरे धीरे ही आपको पता ही है, धीरे धीरे सक्सेस मिलती है, एकदम से तो मिलती नहीं है। तो मैं शुरुआत कर रही हूँ। और यहाँ पर चाय वो पकौड़ी आ गई थी, फिर मैंने बोला यार अब ब्लॉग जैसे भी सूट हो इसका मज़ा तो लेना ही है। फिर मैंने जल्दी जल्दी खाना स्टार्ट करा। और इसके बाद क्या हुआ, फिर हमने सेल्फ़ी वगैरह ली, फ़ोटोज़ ली बस, और फिर हम अपने घर के लिए निकले। तो गाइज़ ऐसे मैं बहुत सारे व्लॉग बनाती रहती हूँ, आप लोगों को पसंद आता है तो भी अच्छी बात, नहीं आती तो भी अच्छी बात। बाकी चैनल को शेयर लाइक सब्सक्राइब ये तो मैं कहूँगी कहूँगी नहीं, क्योंकि वो आपको वैसे ही दिख जाता होगा मैं कैसी व्लॉगिंग करती हूँ।
और मिलती हूँ मैं आपको अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। मौसम बदल रहा है तो एकदम से ये ना सोचे गर्मी आने वाली है, अपना ध्यान रखिए और बने रहिए मेरे ब्लॉग में। तब तक मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय बाय।